दोस्तों, सब इंस्पेक्टर्स की नई वैकेंसीज़ को एडवर्टाइज़ कर दिया जा चुका है। सब इंस्पेक्टर्स के साथ कुछ और पोस्ट एडवर्टाइज़ की गई हैं और उन पोस्ट में आपको हर एक की डिटेल दे दी जाएगी। आ, हर एक के बारे में आपको आ, पूरी फुल इंफॉर्मेशन दी जाएगी। तो आज की इस वीडियो में हम इसी पे चर्चा करेंगे कि कहाँ से आपने सब इंस्पेक्टर्स के, के लिए अप्लाई करना है, एप्लीकेशन क्लोजिंग डेट क्या होगी, ऑनलाइन अप्लाई कब से करना है, कहाँ से करना है, सोर्सेज कहाँ से कर, क्या होंगे सोर्सेज, और कौन कौन लोग इसके लिए एलिजिबल हैं, क्या मेल्स और फीमेल्स सभी एलिजिबल हैं। तो ये सारी चर्चा आज हम इस वीडियो में करेंगे और इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप इस वीडियो को एंड तक देखें। और इसके साथ में वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारा टेलीग्राम चैनल देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने कल एक, आज ही एक पोस्ट शेयर किया था। ये था, यहाँ पे आप देखिए sub inspector male. Sub inspector का आप जानते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा आप अच्छे अच्छी तरह से देखेंगे। यहाँ पे आप देखिए, थोड़ा ध्यान से दीजिए, मतलब गौर कीजिएगा। Sub inspector telecommunication, telecommunication male की जो सब इंस्पेक्टर की वैकेंसीज है वो है 78, यानी कि टोटल 78 वैकेंसीज हैं मेल्स की और 14 वैकेंसीज हैं फीमेल्स की, ठीक है। और आप भाई साहब यहाँ पे देखिए, जो हमारे Jammu Kashmir police sub inspector JKPSI का जो लेवल है पोस्ट का, वही लेवल इसमें भी है। यहाँ पे लेवल 6 की ये पोस्ट होने होगी और इसकी एज होगी 20 से लेकर 25 साल के बीच में, ठीक है। उसके बाद अगर हम फीमेल्स की बात करें, sub inspector telecommunication females, females के लिए टोटल 14 वैकेंसीज हैं, दो सिक्स छः वैकेंसीज अनरिजर्व कैटेगरी में है, ओपन मेरिट में है और दो कैटेगरीज आपकी एससी में है, एसटी में आपकी एक वैकेंसी है, ओबीसी में 4 है और ईडब्ल्यूएस में 1 है। तो यहाँ पे आप देखिए, मतलब इसमें भी सेम डिटेल है, 35,400 लेवल पे लेवल 6 की ये पोस्ट है और इसकी एज 20 से लेकर 25 साल के बीच में है। उसके बाद देखिए सब हेड कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन, देखिए टेलीकम्युनिकेशन में जो हेड कांस्टेबल है, हेड कांस्टेबल की वैकेंसीज कितनी है, मेल की, मेल की वैकेंसीज 325 है। यहाँ पे आप देखिए 325 है। उसके बाद फीमेल्स की 58 वैकेंसीज हैं, टोटल 383 वैकेंसीज हैं, ठीक है। तो टोटल कितनी वैकेंसीज है यहाँ पे, 383 वैकेंसीज है लेवल 4 की, 18 से लेकर 25 के बीच में।
आ, उसके बाद आ, मेल का कितना है, 44 टेलीकम्युनिकेशन कांस्टेबल, ठीक है, 44 वैकेंसीज हैं इसमें, 51 आपकी टोटल हैं इसमें vacancies including male and female, ठीक है। मेल्स की 44 है और फीमेल्स के लिए आपकी टोटल 7 वैकेंसीज हैं। यहाँ पे आप देखिए, तो इस तरह से 18 से 23 इसकी एज लिमिट होगी। असल में ये हमारा Indian Indo Tibet border police ITBP की ये रिक्रूटमेंट है, उसके लिए ये रिक्रूटमेंट की जा रही है। अब ऑनलाइन का लिंक कहाँ पे मिलेगा आपको, ये है आपकी ऑनलाइन की वेबसाइट। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे देखिए ये ऑनलाइन की एक वेबसाइट है, एच टी टी पी एस, ये देखिए double slash recruitment dot I T B P police dot N I C dot I N पर, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे इस लिंक पे क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। जो एप्लीकेशन फ़ीस है बहुत कम है, मात्र दो सौ रुपये फ़ीस है आपकी, और हंड्रेड रुपीज़ है आपकी कांस्टेबल के लिए। तो ये भाई बहुत कम फीस इन्होंने रखी है और सब के लिए अफोर्डेबल है, तो एनीवन कैन अफोर्ड लाइक, ठीक है। उसके बाद कैंडिडेट्स को कहा जाता है कि ये recruitment I T B P I T B P dot N I C dot I N पर आपने यहाँ पे जाना है और यहाँ से आपने जो है अप्लाई करना है इस लिंक पे जाके, ठीक है। तो इस तरह से आप देखिए,
सो नाउ यहाँ पे आप देखिए जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स आपके 14 दिसंबर से क्लोज़ हो जाएंगे और जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स की ओपनिंग डेट है वो 15 नवंबर ऑनवर्ड्स है, ठीक है। 15 नवंबर ऑनवर्ड्स है उसकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स की डेट है वो है आपकी 15 November onwards. Now the point is कि आप कहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। आपको मैंने ऑलरेडी आपको एप्लीकेशन का लाइक वेबसाइट का लिंक बता दिया है, तो आप इस वेबसाइट पे जाके ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये है लिंक। बाकी अगर आपका कोई क्वेश्चन, कोई डाउट, कोई क्वेरी होती है तो आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारी टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, मोबाइल एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, तो आप हमारे मोबाइल एप्लीकेशन पे आके लाइक हमसे चैट कर सकते हैं, हमसे कोई भी क्वेरी पूछ सकते हैं। तो चलिए, मुझे लगता है अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही है। खुदा हाफिज़।